Hello and welcome to Healthyzens blog. मेरा नाम है Nidhi Pandey और uh, हम सभी जानते हैं कि हम में से मेरे ख्याल से नब्बे परसेंट लोग homebound हैं और हम सभी को ये क्वेरी है कि हम कैसे किस तरह एक छोटा सा एफर्ट करके अपनी immunity को बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले एक बहुत बेसिक चीज़, immunity आप रोज़ मेहनत करके, महीनों मेहनत करके और सालों मेहनत करके बिल्ड करते हैं। तो जितनी भी चीज़ें अभी मैं बताऊंगी इसको सिर्फ इस हफ्ते नहीं, बहुत लंबे समय तक यदि आप फॉलो करेंगे तो आपकी immunity अच्छी खासी ज़रूर बिल्ड हो जाएगी। तो सबसे पहला, जैसा कि हम सब जगह पढ़ रहे हैं, स्टे हाइड्रेटेड। अब स्टे हाइड्रेटेड मतलब कितना पानी पीना चाहिए, तो लगभग तीन लीटर पानी हम में से सभी लोगों के लिए ज़रूरी है अभी करंट सिनेरियो के हिसाब से। आ, सादा पानी के अलावा थोड़ा सा अदरक का रस पानी में ऐड करके ले सकते हैं। अदरक का रस, नींबू का रस और सेंधा नमक, ये मिक्सचर ले सकते हैं। तुलसी की लीव्स को आपने पानी में बॉईल कर लिया थोड़ी देर के लिए, पाँच सात मिनट, उसको स्ट्रेन करके वो पानी is very good to drink. आपका जो नॉर्मल वाटर स्टोरेज कंटेनर है उसमें तुलसी या पुदीने की पत्ती आपने ऐड कर दी, वो पानी को काफ़ी हद तक जो है पॉजिटिव आयंस देता है और थोड़ा सा मिनरल्स एंड फ्रेशनेस प्रोवाइड करता है। इसके अलावा मीठी नीम जो बहुत ही छोटा सा इंग्रेडिएंट है, हम उसको कहीं कंसिडर नहीं करते। Uh, करीब दस बारह मीठी नीम की पत्तियां लेके डेढ़ कप पानी को उबालिए जब तक कि वो एक कप ना हो जाए। इसको दिन में एक बार पी सकते हैं आप। नींबू, अदरक, uh, इसके अलावा थोड़ा सा काली मिर्च, आ, काला नमक, सेंधा नमक, ऐसा मिक्सचर बना के आप एक लीटर बॉटल में रख सकते हैं, इसको पी सकते हैं। आ, इसके बाद अच्छा, एक और चीज़ है, यदि आप में से किसी को भी थोड़ा बहुत कड़वा कुछ खाना पसंद है तो जो कड़वी नीम रहती है इसके ऊपर की बहुत छोटी छोटी पत्तियां रहती हैं, अगर आप इसको एवरी ऑल्टरनेट डे सिर्फ एक बार च्यू करके गटक सकते हैं, that is also very good detox. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, हम में से सभी के घर में एक चांदी का सिक्का और एक सोने का सिक्का हमेशा अवेलेबल रहता है। तो आपका जो वाटर स्टोरेज सिस्टम है जिसमें से आप पानी लेते हैं, एक गोल्ड कॉइन या प्योर गोल्ड का छोटा सा टुकड़ा जैसा भी आपके पास है, उसको उस वाटर स्टोरेज कंटेनर में डालिए। सिल्वर को उसके आर ओ का या वाटर प्योरीफायर का पानी निकलने के बाद हम जहाँ स्टोर करते हैं वहाँ पे सिल्वर कॉइन डाल दीजिए, या सिल्वर की कुछ कटोरियाँ रहती हैं, चम्मच रहते हैं, which is pure silver, जिसमें एडिटिव्स नहीं है, एडिशन नहीं है। uh, इसको रखे रहने दीजिए। गोल्ड और सिल्वर सिल्वर इनर्ट रहते हैं, इनको रोज़ निकाल के धोने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, इसको एज it is रहने दीजिए। इसके अलावा अगर आपके घर में कोई डिफरेंट कंटेनर्स हैं, जैसे सिल्वर का ग्लास हो गया, कॉपर का लोटा हो गया, ब्रास का या कांसे का लोटा, ग्लास, इस तरह की कोई चीज़ें हैं, तो इसमें पानी भर के रखिए और दिन भर जब आपके फैमिली मेम्बर्स पानी पीते हैं तो इसमें से पानी पीने के लिए उनको एडवाइस कीजिए। हर मेटल के अंदर एंटी माइक्रोबियल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ रहती हैं, लेकिन ये तभी एक्टिवेट होती हैं जब करीब बारह घंटे तक आपने पानी को उसमें अंदर रखा हुआ हो। This is true in case of copper.
सिल्वर और गोल्ड के केस में ये टाइम फ्रेम थोड़ा सा रिड्यूस होता है, ब्रास के केस में भी थोड़ा सा टाइम फ्रेम बढ़ता है। तो कम से कम उतनी देर तक मेटल पानी के कॉन्टैक्ट में यदि रहेगा तब उसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ इनिशिएट होंगी, तब उसमें पॉजिटिव आयंस रिलीज होंगे जो आपकी बॉडी को बेनिफिट देंगे। भीगे हुए ड्राई फ्रूट्स खाइए। घर पे हैं, कुछ खाने की क्रेविंग हो रही है तो वो कुछ खाने की क्रेविंग हो उसके पहले आपके हाथ में भीगे हुए ड्राई फ्रूट्स हैंडी रहना चाहिए। या तो आप रात में भिगो दीजिए, सुबह खा लीजिए। आप काजू, किशमिश, मुनक्का, बादाम, अखरोट, इन सारी चीज़ों को भिगो के बहुत कन्वीनियंटली यूज़ कर सकते हैं। यदि छुहारा या खारक आपको अच्छा लगता है तो इसको भी भिगो के यूज़ कर सकते हैं। या तो आप रात में भिगो के सुबह खाइए या सुबह दस ग्यारह बजे करीब जब आपको याद आता है तब भिगो दीजिए। तो शाम का जो पीक हंगर टाइम है वहाँ पे आप ये सोक्ड नट्स को यूज़ कर सकते हैं। स्प्राउट्स, immunity को कैसे आप डेली बेसिस में बढ़ा सकते हैं उसमें स्प्राउट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि जब आप पल्सेस को भिगोते हैं तो इसका प्रोटीन कंटेंट बायोलॉजिकली ज़्यादा अवेलेबल हो जाता है। पल्सेस का विटामिन सी और बी कॉम्प्लेक्स बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है। इसके अंदर जो मिनरल्स रहते हैं ये हमारी बॉडी के लिए ईजीली एक्सेप्टेबल और अवेलेबल हो जाते हैं। और अंकुरित को आप बहुत अलग अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। आप ऐसे ही उसकी चाट बना के खा लीजिए, आप उसको सेमी कुक कर लीजिए अगर किसी को कच्चा नहीं सूट करता, आप उसको कम्प्लीटली कुक कर लीजिए, उसको चटनी में ऐड ऑन कर सकते हैं, उसको पीस के उसका चीला या डोसा बन सकता है। And it can also be added, अगर आपको अलग से नहीं खाना तो आपकी जो भी ग्रेवी वाली या ड्राई सब्जी है उसमें ऊपर से आपने थोड़ा सा गार्निश कर दिया। So sprouts can be used in a lot of ways और प्लीज़ रोज़ स्प्राउट्स किसी न किसी फॉर्म में ज़रूर खाइए। आंवला सुपर फूड है आंवला। अगर आप मेरे चैनल पे जाएंगे यूट्यूब पे my diet chart, तो आंवले के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनी थी जिसमें मेरा एक छोटा सा इनपुट है, in which amla is a cure for each and every health issue that you have. और आंवले को बहुत ज़्यादा प्रोसेस करने के बाद भी उसका विटामिन सी जो है ये बायोलॉजिकली बहुत ईजीली अवेलेबल रहता है। तो सूखा आंवला, आंवले की मुखवास, आंवले की जो भी टैबलेट्स यदि आपके पास हैं या चूर्ण है, या खट्टा मीठा आंवला बना के रखते हैं, आंवले का अचार है या मुरब्बा है। The same goes well with lemon यानी कि नींबू और कच्चा आम। तो कच्चे आम की चटनी बनती है, पना बनता है और इसके अलावा मुरब्बा बनता है। इन तीनों में से जो भी चीज़ आपके पास अवेलेबल है out of the ten fifteen items that I mentioned, किसी भी चीज़ को प्लीज़ कंज्यूम कीजिए। It will help you in boosting your immunity, but इसको एक महीने तक करते रहिएगा। Have good fats. Her dietitian, her social media, every article focuses on good fats. तो जब हम गुड फैट्स की बात करते हैं तो वो वाले फैट्स जो कोल्ड प्रेस्ड और एक्स्ट्रा वर्जिन है, यानी कि cold pressed extra virgin coconut oil, cold pressed extra virgin olive oil, तिल का तेल जो यूजुअली फिल्टर्ड होता है और जनरली कोल्ड प्रेस्ड ही होता है। इन तीनों को या तो आप गर्म पानी में एक चम्मच तेल पी के ऊपर से गर्म पानी पी लीजिए, if that is easy for you. नहीं तो आपके जो सैलड्स या चटनी है उसमें आप थोड़ा सा ऑयल मिक्स कर दीजिए। वो भी नहीं तो आपकी रोटी, दाल, सब्जी एक्सेट्रा जो भी आइटम्स आप हैं इसमें ऊपर से थोड़ा सा कच्चा तेल ज़रूर ऐड कीजिए। This boosts your digestive system. आपका जो एक एक डाइजेशन का प्रोसेस है उसको ये बहुत ईजी और कर देता है और बॉडी का अब्जॉर्प्शन तेज़ी से बढ़ा देता है। ओके, अब इसमें से जो जो चीज़ें मैं बता रही हूँ इसमें से कोई भी चार चीज़ें आपके खाने में डेली अभी for the next twenty one days आना चाहिए। सौंफ, अजवाइन, सूखा अनारदाना, हरी इलायची, बड़ी इलायची, सफ़ेद तिल या काला तिल, लौंग, कलौंजी यानी अनियन सीड्स, सब्जा के बीज which is basil seeds, holy basil seeds या तुलसी सीड्स भी कहते हैं इसको, और खड़ा धनिया। इसमें से जो भी चार चीज़ें आपके पास रेडिली अवेलेबल हैं इसको डेली कंज्यूम कीजिए in whatever form that you can. रोज़ एक कौर या दो कौर खाना कम खाइए। ये याद रखिए कि right now you are home bound, आपकी फिजिकल एक्टिविटी ड्रास्टिकली रिड्यूस हुई है, आपका कैलोरी ड्रास्टिकली रिड्यूस ना हो तो कम से कम रोज़ दो दो कौर आप कम खा सकते हैं। और जितनी बार आप नॉर्मली खाना चबाते थे उससे डबल बार चबाइए, तो जितना खाना आप खा रहे हैं उसका ऑटोमेटिकली पोर्शन रिड्यूस होगा और दो बाइट्स तो हम कम कर ही रहे हैं। सुबह जल्दी उठना है, थोड़ी देर धूप में बैठना है, जो भी खाने का टाइम है उसको फॉलो करना है, रात में जल्दी सोना है। These are very basic things, very monotonous but very important to do as of now. Vitamin D यदि आप अभी ले लेंगे तो आपकी immunity को थोड़ा सा बूस्ट ज़रूर मिलेगा। घर के बच्चों के लिए और बुजुर्गों के लिए this is mandatory. And yes, no smoking and no alcohol for the next twenty one days. जब तक आप ये प्लान फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं, जब तक आप अपनी immunity थोड़ा सा बेटर करने की कोशिश कर रहे हैं। Every puff of the cigarette and every peg of the alcohol ये आपकी immunity को daily four to five percent कम करता है। तो ये इंस्ट्रक्शन मेरी तरफ से है, चॉइस आपकी है। And yes, you can try all the diet hacks that you have been dreaming of. One meal a day आपको करना है, बिल्कुल कर सकते हैं। Zero salt, zero zero sugar, water fasting, dry fasting जिसमें आप चौबीस घंटे तक पानी नहीं पीते हैं, intermittent fasting, and you know boiled vegetables for two meals a day या boiled meals for three days in a week. इसमें से जो भी आपको अच्छा लगता है, जो भी डुएबल है आपके हिसाब से, विथ प्रॉपर गाइडेंस किसी भी अच्छे डाइट कंसल्टेंट से मिलके प्लीज़ उसको फॉलो कीजिए। This is a golden time to reduce and cut back on the calories and go for a wonderful detox.
लास्ट uh, में कुछ चार पांच पॉइंट्स, क्योंकि हम सब घर में हैं, हमारे यहाँ कौन कौन सी चीज़ें हैं जो इंडोर पोल्यूशन करती हैं। आपके रूम फ्रेशनर्स जो हम यूजुअली स्प्रे कर देते हैं अच्छी स्मेल आने के लिए, आपके एयर फ्रेशनर्स, आपने छोटे छोटे पॉकेट्स हैं घर में जहाँ पे एयर फ्रेशनर्स लगा के रखे हुए हैं। These are not good for you, specially if you are homebound for the entire twenty four और फोर्टी एट आवर्स। बहुत ज़्यादा क्लीनिंग लिक्विड्स यदि आप यूज़ कर रहे हैं in a much higher concentration, जैसे मान लीजिए एक बकेट में आधा ढक्कन या एक ढक्कन फिनाइल का प्रपोर्शन है, यदि आप इससे डबल या ट्रिपल अमाउंट्स यूज़ कर रहे हैं just to keep the home clean, remember you are not just keeping the home clean, you are filling it with lot of fumes. तो वो फ्यूम्स ना रहें, इसीलिए जो एडवाइजेबल कॉन्सेंट्रेशन है उसी में यूज़ कीजिए। यदि आपको लगता है कि मस्कीटो रेपेलेंट दिन भर चालू रहने से मच्छर नहीं आएंगे, you are wrong, क्योंकि इसमें बहुत सारे केमिकल फ्यूम्स रहते हैं जो दिन भर हमारे घर में प्रेजेंट रहेंगे। It is always advisable to use a mosquito net. And last but not the least, जितना भी प्लास्टिक आपके घर में है, प्लास्टिक की पॉलिथिन्स हैं, प्लास्टिक के डब्बे हैं जिसमें आपने चीज़ें स्टॉक की हुई हैं, please remove things from them. उन चीज़ों को जो प्लास्टिक में रखी हुई हैं उसको पहले यूज़ करना शुरू कीजिए। इस तरह इंटरनल पोल्यूशन को कम करने की कोशिश कीजिए। So stay safe, stay happy, stay positive, और हो सके तो इन टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। Thank you so much.